तो भाई लास्ट हमने पढ़ लिया था what is called as various types of capital, company क्या होती है। ओरिजिनल आपने सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन देखा था और ओरिजिनल आपने मेमोरेंडम और आर्टिकल्स भी देखे थे। प्राइवेट और पब्लिक को अलग करने का सबसे सिंपल तरीका था, नेम के एंड में अगर प्राइवेट लिमिटेड लिखा है तो इट्स अ प्राइवेट कंपनी, सिर्फ लिमिटेड लिखा है तो पब्लिक कंपनी, और कभी-कभी पब्लिक लिमिटेड भी लिख दिया जाता है तो वो जरूरी नहीं है, बट प्राइवेट के केस में प्राइवेट लिमिटेड होना जरूरी है। पब्लिक के केस में सिर्फ लिमिटेड भी चलता है और सिर्फ पब्लिक लिमिटेड भी चलता है। Okay, stages for incorporation so called आप पढ़ चुके थे। Understood this? Types of capital में कोई प्रॉब्लम तो नहीं? जो टोटल मेमोरेंडम में कैपिटल क्लॉज में कैपिटल लिखी है, आप इतना पैसा ही एट मैक्स ले सकते हैं और इसके बेसिस पे आपने स्टैम्प ड्यूटी पे की हुई है। It is known as authorised capital. Is that fundamental logic understood by all? चलिए, देयर आफ्टर आपने उसमें से जितने शेयर्स इशू कर दिए children, we call that part as issued. क्या जरूरी है कंपनी जितने शेयर्स देना चाहे उतने ही पब्लिक खरीदे? पब्लिक कम भी ले सकती है, बराबर प्रैक्टिकली तो कभी हो ही नहीं सकता, या ज्यादा होगा या कम होगा। तो मान लीजिए मेरी कंपनी एक लाख शेयर सौ सौ रुपए वाले बेचना चाहती है, is it necessary only one lakh applications would come? Practically तो ऐसा कभी नहीं होगा, इधर मोर देन वन लाख और लेस देन, एग्जैक्ट मैच कभी हो ही नहीं सकता। Somebody sitting in Jammu and Kashmir, somebody Bengaluru, somebody Chennai, somebody Surat Gujarat, somebody Kolkata, somebody any other place, सब लोग अपना अपना एप्लीकेशन फॉर्म भर के भेज रहे हैं, तो सो कॉल्ड एग्जैक्ट कभी भी एप्लीकेशन नहीं आ सकता। ओके, देयर आफ्टर जो पार्ट ऑफ द कैपिटल लोग खरीदना चाहते हैं shares, it is known as subscribed. ज्यादा के लिए अप्लाई किया तो ओवर Subscription, कम के लिए अप्लाई किया तो अंडर Subscription, और बराबर के लिए अप्लाई किया तो नदिया के पार subscription at par. Called up capital, face value का जो भी पैसा हम आपसे मांगेंगे it is called up. Got it clear? और जो नहीं मांगेंगे वो अनकॉल्ड। बट अगर अनकॉल्ड पे हमने एक स्टिकर चिपका दिया, जो हमको आगे की बात आज करनी है, और क्या स्टिकर चिपका दिया कि ये पैसा तभी मांगेंगे जब हमारा दिवाला निकलेगा। ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। सौ करोड़ रुपए my company can collect from the public. I have got this authorization from the so called registrar of companies. खोपड़े में बात गई। इसके बेसिस पे पुराने जमाने में साढ़े तीन परसेंट, आजकल point one five percent stamp duty आपको चार्जेस पे करने पड़ते हैं, क्योंकि भाई सरकार आपको कंट्रोल कर रही है, सो कॉल्ड पब्लिक अवेयरनेस की बात कर रही है, तो गवर्नमेंट कैसे अपना खर्चा चलाएगी? आपसे लेगी पैसा तभी तो खर्चा चलाएगी ना। तो ये हो गई ऑथोराइज। आपने सोचा पहले साल बहुत पैसे की जरूरत नहीं है, सिर्फ अस्सी करोड़, आई रिपीट, सिर्फ अस्सी करोड़ के ही शेयर्स चलो इशू करते हैं, सिर्फ अस्सी करोड़। लॉजिक समझ में आ गया? तो अस्सी करोड़ के शेयर आपने न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट के थ्रू, आईपीओ जानते होंगे सब लोग, Initial public offer. IPO के थ्रू आप सो कॉल्ड कलेक्ट करेंगे। तो this is called as which type of capital बच्चों? इशूड। अब 100 करोड़ में से 80 करोड़ के शेयर्स हम इशू करेंगे, कितने नहीं इशू करेंगे? That 20 crore is known as what? Unissued. Sir ये पैसा कब लेगी कंपनी? जब उसका मन करेगा तब लेगी। 80 करोड़ के शेयर इशू किए, हो सकता है लोग 75 करोड़ के लिए एप्लीकेशन सबमिट करें अंडर Subscription. 80 करोड़ रुपीस के शेयर्स हैं, हो सकता है लोग 80 करोड़ के एप्लीकेशन सबमिट करें, it is Subscription at Par. हो सकता है लोग 90 करोड़ का सबमिट कर दें, it is over Subscription. समझ में आ गई बात? I hope so. ये हमने लास्ट क्लास में कवर किया था, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम तो नहीं किसी को? पक्का? तो पीपल अंडरस्टूड दिस? सो जितने शेयर्स लोग नहीं अप्लाई करते, that is known as what children? Unsubscribe. और ये सिर्फ अंडर Subscription के केस में हो सकता है, ओवर में और एट पार में ऐसा नहीं हो सकता। कॉल्ड अप कैपिटल क्या होती है सबको क्लियर था? फेस वैल्यू में से जो भी पैसा हम मांगेंगे, I repeat children, face value का जो भी पैसा हम मांगेंगे that is known as called up. तो मान लीजिए 10 रुपए का शेयर है, कंपनी ने सोचा एप्लीकेशन पे 3 रुपए, अलॉटमेंट पे 4 रुपए, फर्स्ट कॉल पे 3 rupee and second and final call पे 1 rupee. What's the total? 10. But first year company demands only 3, 4 and 2. What is 3 plus 4 plus 2? This 9 will be named as what children? Called up. तो जो पैसे पर शेयर कंपनी डिमांड करेगी आपसे, that is called up. Is that clear? क्या हो गया? 3, 4, 3 और 1। ओके, तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, आप उसको 11 मान लीजिए, टेंशन की बात नहीं है, वो भी चलता है, कोई गलत नहीं है वो। ओके, बट हमने मांगा कितना आपसे? 9 रुपी, तो ये कॉल्ड अप हो गया। नेक्स्ट एग्जाम्पल चिल्ड्रन, 3 रुपए का एप्लीकेशन, 4 रुपए का अलॉटमेंट, 3 रुपए की फर्स्ट कॉल, फेस वैल्यू के इक्विवेलेंट 10 रुपए हो गया ये। और कंपनी ने फर्स्ट ईयर में मांगा सिर्फ 3 rupee and 4 rupee. What is 3 plus 4 children? तो अब कॉल्ड अप कितनी हो गई? 7। इतना समझ में आता है सबको? पक्का? कोई डाउट इसमें? चलिए, इज इट नेसेसरी कंपनी जितने पैसे मांगे लोग उतने दे दें? नो, कुछ दे भी सकते हैं और कुछ नहीं भी दे सकते। That money which the company demands children is known as what? Called up. जितना पैसा पब्लिक ने दे दिया out of called up, I repeat, out of called up, we call it as paid up. कुछ लोग ऐसे भी होंगे कि company is demanding money but नालायक पैसे नहीं दे रहे हैं, जैसे बच्चे होमवर्क नहीं कंप्लीट करते। That unpaid amount is known as calls in arrears. I repeat children, calls in arrears. कुछ ऐसे भी महामहिम होते हैं, अच्छी आत्माएँ होती हैं, जो कंपनी ने पैसे नहीं भी मांगे, they send that money also. This is known as calls in advance.
लॉजिक समझ में आया? पक्का? So that which is demanded is called up, उसमें से जो दे दिया वो पेड अप, जो मांगा बट नहीं मिला अरियर, कॉल इन अरियर, और जो नहीं मांगा बट वो भी मिल गया कॉल्स इन एडवांस। इतनी बात सबको समझ में आ गई? यहाँ तक पढ़ा था हमने लास्ट लेक्चर में। चलिए चलें आगे बच्चों, वेरी क्विकली शीट ओपन कर लीजिए to this page. What is meant by reserve capital, बहुत ध्यान से सुनिएगा बच्चों, इसके दो मीनिंग्स होते हैं। इफ आई से दैट हमारे जो articles of association and memorandum of association है चिल्ड्रन, तो मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन का जो कैपिटल क्लॉज है वो हमें परमिट करता है हंड्रेड करोड़ रुपीस के शेयर्स पब्लिक को इशू करने के लिए। How many? Hundred crore. But हमें लग रहा है कि भाई हंड्रेड करोड़ रुपीस टू मच, हमें सो कॉल्ड इतने पैसे की जरूरत ही नहीं है। तो हमने पब्लिक को सिर्फ और सिर्फ चिल्ड्रन बोला कि हम 80 करोड़ रुपीस के शेयर्स इशू करना चाहते हैं। How much? 80 crore. Remaining 20 crore के शेयर्स अभी हमने पब्लिक को बेचे नहीं। If we didn't sell these shares children, क्या हमारे पास पैसे आए होंगे? एब्सोल्युटली नॉट, एब्सोल्युटली नॉट। इतनी बात सबको समझ में आ गई? इतनी बात सबको समझ में आ गई? एक शेयर की फेस वैल्यू है चिल्ड्रन how much? Ten rupee. बहुत ध्यान से सुनिएगा। हमने सोचा टेन रुपी में सो कॉल्ड तीन स्टेजेस पे पैसा मांगेंगे। Three rupee at the time of application, five rupee at the time of allotment, and remaining two rupee at the time of first and final call. जगह कम थी इसलिए मैंने फर्स्ट कॉल लिखा है, फर्स्ट एंड फाइनल कॉल। यहां तक की स्टोरी समझ में आ गई? कंपनी ने फर्स्ट ईयर में चिल्ड्रन आपसे एप्लीकेशन और अलॉटमेंट का पैसा मांग लिया। क्या क्या मांग लिया? एप्लीकेशन और allotment. Is this much understood well? अब बहुत भयंकर लिखने जा रहा हूं, बहुत भयंकर, बहुत ध्यान से सब लोग सुनेंगे क्योंकि ये चैप्टर ऐसा है जहां पे कानून बहुत चलता है। How much money we didn't demand children? Two rupee. खोपड़े में बात गई। This two rupee is known as what is titled as children uncalled. जो मांगा दैट इज कॉल्ड और जो नहीं मांगा दैट इज अनकॉल्ड।
जिसको जिसको यहाँ तक प्रॉब्लम है please ask children, please ask. मैं फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनिएगा। दस रुपए शेयर की फेस वैल्यू है, अस्सी करोड़ शेयर पब्लिक को दे दिए, दो दो रुपए सॉरी तीन तीन रुपए एप्लीकेशन सबने दे दिया, हमने पाँच रुपए फिर मांग लिए, टू रुपी अभी हमने नहीं मांगा, जब मन करेगा तब मांग लेंगे। It is known as what children? Uncalled. इतनी बात समझ में आ गई? पक्का? कंपनी ने सोचा बिजनेस तो बढ़िया चल ही रहा है, क्या फायदा अभी पैसे मांगकर, let us keep this two rupee, और ये दो रुपए कब मांगा जाएगा? ये दो रुपए मांगेंगे उस जमाने में जब हमारी कंपनी का वाइंडिंग अप होगा। I repeat children, कब मांगेंगे ये पैसा? बच्चों कब मांगेंगे पैसा? जब वाइंडिंग अप होगा। क्या होगा? Winding up. In that case we get a new definition here children, and this definition is now called as reserve capital. I repeat, this is called as what? Reserve capital. So whatsoever is the face value of share, out of that whatsoever we have demanded is known as called up. जो नहीं मांगा it is uncalled, but company ने मीटिंग होल्ड की, एक रेजोल्यूशन पास किया, जो भी हमारे मीटिंग के सो कॉल्ड ओनर्स थे, शेयर होल्डर्स थे, सबने मेजोरिटी में वोट दिया कि ये पैसे कब मांगेंगे, जब वाइंडिंग अप होगा। This is called as what children? Reserve capital. तो आपका जो Reserve Capital होगा बाय डिफॉल्ट वो अनकॉल्ड तो रहेगा ही रहेगा। अनकॉल्ड Reserve हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। तो अनकॉल्ड के साथ फेविक्विक चिपकानी पड़ेगी और क्या लिखना पड़ेगा कि कब मांगेंगे, वाइंडिंग अप पे, तब क्या बनेगा ये Reserve Capital. Understood this? Understood this? पक्का? तो आप बैंक में मनी डिपॉजिट करते हैं, विड्रॉ करते हैं, डिपॉजिट करते हैं, विड्रॉ करते हैं, बट जब आपका अकाउंट क्लोज होगा उस दिन भी विड्रॉल हुआ है, बट वो विड्रॉल एक अलग तरह का विड्रॉल था। So that money which is not demanded is uncalled. अगर उसमें वाइंडिंग अप का कंडीशन लग गया बच्चों तो उसे क्या बोला जाएगा? Reserve Capital बोला जाएगा। सबको समझ में आई बात या बिल्कुल भी नहीं आई? पक्का समझ में आ गया? एक मीनिंग मैं आपको और बताता हूँ। सौ करोड़ में पब्लिक को कितने शेयर्स दिए थे चलो? एटी करोड़। कितने रुपए के शेयर्स अभी भी आपने इशू नहीं किए? अब जब ये शेयर इशू ही नहीं हुआ, क्या इसका एक रुपए भी पब्लिक से मांगा गया होगा? इस पे भी हमने स्टिकर अटैच कर दिया कि कब मांगेंगे ये पैसा, winding up. This will also be named as what children? Reserve Capital. तो सर ये अनइशूड भी Reserve हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि Reserve Capital की सिर्फ एक डेफिनेशन है, जो नहीं मांगा कब मांगेंगे?
इतनी चीजें प्रॉपर्टीज मैच कर गई तो you are fit to call it as reserve capital. Uncalled ये भी है, ये तो भैया शेयर ही नहीं इशू हुआ तो इसका तो एक भी पैसा नहीं मांगा। और अगर डिसाइड कर लिया कि वाइंडिंग अप पे ही मांगेंगे तो इसे क्या बोलेंगे चिल्ड्रन? Reserve capital. तो Reserve capital issued का अनकॉल्ड पार्ट भी होता है as well as unissued in full भी होता है। तो Reserve का मतलब बचा के चलो, वक्त पड़ेगा तो मांग लेंगे। क्वेश्चन दिमाग में ये आ रहा होगा, sir are the shareholders idiots that they are not so called paying the money और they are going to pay the money? क्या बेवकूफ है लोग जो दो रुपए कंपनी को दे देंगे ये जानते हुए कि कंपनी का दिवाला निकल रहा है? दे देंगे? नहीं देंगे, नहीं देंगे। आप होते तो नहीं देते, मैं होता तो देता। सोचिए, एक मिनट का टाइम दे रहा हूं, क्वेश्चन फिर से बता दूं आपको। बीस करोड़ रुपए के शेयर तो इशू ही नहीं किए, तो इसका तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं मांगी, ये पूरा का पूरा क्या होगा? अनइशूड है तो अनकॉल्ड तो है ही है। अगर कंपनी ने रेजोल्यूशन पास किया कि ये पैसा भी वाइंडिंग अप के टाइम पे शेयर इशू करके पब्लिक से लेंगे, तो ये भी क्या हो जाएगा? Reserve capital. और पूरे दस रुपए का दो रुपए is uncalled. अगर ये डिसाइड किया कि वाइंडिंग अप पे ही मांगना है तो इसे भी क्या बोलेंगे? तो नाइंटी परसेंट बुक्स में तो बस Reserve capital का यही मीनिंग है, ये तो लिखते ही नहीं कहीं पे। ये जब आप कानून पढ़ते हैं, क्रॉस कनेक्शन एस्टेब्लिश करते हैं, तब आपको समझ में आता है। तो Reserve capital is what, जो अभी नहीं मांगा और कब मांगेंगे? वाइंडिंग अप पे। मैं शेयर होल्डर होता अवश्य दो रुपए देता, बट आप अगर शेयर होल्डर होते बच्चों, कंपनी का दिवाला निकल रहा है, कंपनी वाइंडिंग अप में है, डिसोल्यूशन में है, देते आप पैसे? सोच के बताइए, सोच के बताइए, सोच के बताइए। चलिए, so many people answered well. दो रुपए अगर आज आप नहीं देते और दो रुपए अगर आज आप दे देते नोइंगली कि कंपनी का दिवाला निकल रहा है, company is in the process of being wound up, dissolution चल रहा है, if you give the money what's the benefit, if you do not give the money, sorry money, what's the disadvantage. ध्यान से सुनिएगा, दो रुपए अगर आज आप दे देंगे बच्चों तो आप कंपनी की गुड आइज में होंगे, समझ में आ गया? और कंपनी कल को जब वाइंडिंग अप के टाइम पे अपनी जायदाद बेचेगी, फ्रॉम द मनी रियलाइज्ड, जब अपनी लाइबिलिटी को पे करेंगे, सरप्लस बच सकता है। That surplus will be distributed among the shareholders and you will be one of them who would be participating in the surplus. Understood how? पक्का? क्योंकि आपने पूरे पैसे कंपनी को अकॉर्डिंगली जैसे जैसे मांगे दे दिए थे। बट अगर किसी ने दो रुपए नहीं दिए तो कंपनी उसके शेयर्स को कैंसिल कर देगी और वो इंसान कंपनी का शेयर होल्डर नहीं है। ये आठ रुपए कंपनी सीज कर लेगी, जब्त कर लेगी, खा जाएगी। Got it clear? अब अगर डिसोल्यूशन होता है और एसेट्स का सरप्लस आता है, आपने तो पैसे नहीं दिए थे। Got it clear? क्या कंपनी आपको सरप्लस में पार्टिसिपेट करवाएगी? नो। तो we should और we should not?
We should. अच्छा सर, मान लीजिए हमने बैलेंस शीट स्टडी कर ली कंपनी की और हमको लग रहा है कि कंपनी की हालत एकदम खस्ता है, कंपनी पैसे नहीं लौटा पाएगी, तो सर हम ना पे करें, फिर लीगल प्रोसीडिंग्स होंगी। आपको झेलने को अगर मन कर रहा है लीगल प्रोसीडिंग्स, आप कोर्ट कचहरी के चक्कर काटना चाहते हैं तो आप कर लीजिए। लॉजिक अंडरस्टूड वेल? पक्का? तो हमको पे करने चाहिए पैसे बच्चों या नहीं पे करने चाहिए? पे करने चाहिए।
We should.
समझ में आई बात कि नहीं आई? कंफर्म, क्लियरली अंडरस्टूड? तो people got it clear what is reserve capital? Reserve capital समझ में आ गया? जो नहीं मांगा और कब मांगेंगे? वाइंडिंग अप पे। वो सो कॉल्ड इश्यूड के पार्ट से भी हो सकता है और अनइश्यूड में से भी हो सकता है। समझ गए? Please note down this example children, then I proceed further. तो everybody understood what is called as reserve capital? तो can we say that reserve capital is uncalled? Can we say reserve capital is uncalled? Yes और no? Can we say every time uncalled will be reserve? ये जरूरी नहीं है, इसके साथ वाइंडिंग अप पे मांगने की कंडीशन होनी चाहिए। समझ गए? चलिए लेट्स कंटिन्यू फर्दर children and understand what is capital reserve. ये बड़ा सिंपल है, मैं इसका एक मीनिंग आपको अभी बताऊंगा, एक हम कुछ दिन बाद समझेंगे। Take an example that company sold a part of its assets, say building, and earned 25 crore rupee as profit. As this profit won't be earned every time, it's of non-recurring nature. तो non-recurring profit को हम क्या बोलते हैं बच्चों? Non-recurring profit को हम बोलते हैं capital profit. कंपनी ने इस प्रॉफिट में से 5 करोड़ रुपीस को अलग से रख लिया। This 5 crore rupee children, which is set aside out of capital profit is known as what? Capital reserve. तो रोजमर्रा के जीवन में जो हमने पैसे कमाए बच्चों, उसको हम प्रॉफिट बोलते हैं। उसमें से जो बचा के रखते हैं वो जनरल रिजर्व। बट अगर कैपिटल प्रॉफिट में से आपने कुछ बचा के रखा तो we'll call it as capital reserve. Understood this? पक्का? अभी थोड़ी देर पहले मैंने एग्जाम्पल दिया था आपको कि पब्लिक से कंपनी ने पैसे मांगे, इन्होंने एप्लीकेशन दिया, अलॉटमेंट दिया और लास्ट का पैसा भी बचा है। अगर हम उस पैसे को वाइंडिंग अप पे ही मांगते हैं बच्चों, तो क्या नाम देंगे उसको? Reserve capital. मान लीजिए मैंने नहीं दिए कंपनी को पैसे, तो कंपनी मेरा नाम लिस्ट से हटा देगी, कैंसिल कर देगी मेरे को, गॉट इट क्लियर? और मेरे शेयर्स भी कैंसिल हो जाएंगे। और जो 8 रुपी मैंने पे किया था, company will seize that money. इस पैसे को भी up to a certain extent we can call it as capital reserve. बाकी जिक्र इसका आगे चल के होएगा। तो इस एग्जाम्पल को नोट डाउन कर लीजिए। और बहुत बार मैक्सिमम बोर्ड्स में ये क्वेश्चन पूछा जाता है, what is the difference between reserve capital and capital reserve? दोनों में बहुत डिफरेंसेस हैं। This represents profit but this represents capital. Is that understood? Reserve capital से आप अपना लॉस बेयर नहीं कर सकते, बट Capital Reserve से आप लॉस को बेयर कर सकते हैं because it is a profit and profit is used for bearing losses.
Capital reserve आपकी बैलेंस शीट में नजर आएगा। Reserve कैपिटल कब मांगेंगे पैसा? At the time of winding up. तो ये आपकी बैलेंस शीट में कभी नजर आएगा ही नहीं, और जब नजर आने का समय हुआ तब कंपनी नहीं है। तो Reserve कैपिटल और Capital Reserve एकदम अलग-अलग चीजें हैं, बट बच्चों को देखने में एक जैसा लगता है। Understood this? तो ये वो घर में सब्जी पड़ी है, शायद बनेगी अगर गेस्ट आ गए तो, नहीं आए तो नहीं बनेगी। और ये जो मम्मी ने खाना बनाया था थोड़ा सा बच गया तो फ्रिज में स्टोर कर देते हैं। तो दोनों अलग-अलग चीजें हैं। ओके, तो I repeat again, this is that capital which will be called in future and this is the amount of profit which is set aside. This will not appear in balance sheet ever, this will appear in the balance sheet. Reserve कहां जाता है आपको पता है। Reserve can be used to bear losses, but यहां पे बच्चों आप लॉस को बेयर नहीं कर सकते। इतनी बात समझ में आई या बिल्कुल भी नहीं? नहीं समझ में आया? पक्का? तो प्लीज कॉपी दिस एग्जाम्पल। चलो लेट्स मूव फर्दर। बहुत बढ़िया चीज आने वाली है, titled as minimum subscription. Taking an example that company in the newspaper invited applications to issue how many worth of shares, children? Rupees 100 crores. तीन दिन का टाइम होगा कंपनी के पास। फॉर एग्जाम्पल, अगर थर्ड अगस्त 2023 को कंपनी ने आईपीओ में अपने शेयर्स बेचने की ख्वाहिश रखी, third, fourth and fifth, for a period of three days company को पैसे मिलेंगे जितने मिल पाए। Law says that at least 90% money, how much children? 90% money public should give to the company by way of application money. मतलब लोग कम से कम 100 करोड़ रुपए के शेयर्स में 90 करोड़ रुपीस के शेयर्स खरीदने के लिए एप्लीकेशन सेंड करें तो तो माना जाएगा कि कंपनी के साथ पब्लिक का फेथ, पब्लिक का कॉन्फिडेंस है। और सर अगर ऐसा नहीं होता तो, अगर ऐसा नहीं होता तो कंपनी को पूरा पैसा वापस करना पड़ेगा। सर कब तक वापस करना पड़ेगा? Span time of eight days. Eight days की काउंटिंग कब से स्टार्ट होगी? फिफ्थ ऑफ अगस्त के बाद से एट वर्किंग डेज के अंदर money is to be refunded back. और अगर नहीं देती कंपनी ये पैसा तो जो कंपनी के फर्स्ट डायरेक्टर्स होंगे children, they would be liable to pay 15% per annum interest from their personal pocket. Sir नहीं देते तो फिर तो रहना खाना पीना सब फ्री है, आपको पता है कहाँ पे? जेल में। समझ में आ गई बात? तो what percentage of the issued capital should be subscribed at a minimum children?
90%। But as of today ऐसी कोई प्रॉब्लम आती नहीं रियल लाइफ में। वाई सर? बिकॉज कोई भी कंपनी अपने शेयर्स को बच्चों खुद नहीं बेचती, rather they take the help of specialized institutions and people, and these specialized institutions and people are called as what? Underwriters, and they give the guarantee, promise देते हैं ये कि जितना शेयर बाजार में बिक गया वेल एंड गुड, जो नहीं बिकेगा we'll buy it. I repeat, जो नहीं बिकेगा हम खरीदेंगे। तो बच्चों जब ये शेयर ये लोग खरीदेंगे, इन दैट केस क्या 90% का प्रॉब्लम आएगा? तो मार्केट में अगर 75 पे बिका, पूरा 25% इनको खरीदना पड़ेगा। मार्केट में 89% बिका, बाकी का 11% ये खरीदेंगे। लॉजिक समझ में आ गया? तो रियल लाइफ में मिनिमम Subscription का प्रॉब्लम जनरली नहीं आता। हाँ, कभी-कभी अंडरराइटर क्या बोलता है? अंडरराइटर कहता है I take the responsibility, I repeat, I take the responsibility to get only X amount of share sold. अगर वो नहीं बिकते मैं 15% रिस्क लूंगा बस। हाउ मच? 15%, मतलब मैं 15% ऑफ द अनसोल्ड शेयर खरीदूंगा। कितने परसेंट? 15%। मान लीजिए बच्चों पब्लिक ने सब्सक्राइब किया कितने परसेंट के लिए? 72। 15 अंडरराइटर खरीद लेगा, कितने बिक गए? हुआ 90%? नो, पूरा 72% पैसा कंपनी को क्या करना पड़ेगा? रिफंड करना पड़ेगा। Got it? तो ऐसे केस में अगर अंडरराइटर्स सो कॉल्ड आपको मिल जाएं तो मिनिमम Subscription का प्रॉब्लम आपकी कंपनी को आ सकता है। बट अगर अंडरराइटर्स ने पूरे 100 करोड़ के शेयर खरीदने की जिम्मेदारी ली या बिकवाने की जिम्मेदारी ली, दैट इफ मार्केट में नहीं सेल हुए, who will buy them? We'll buy them. Understood this? Understood this और नॉट? पक्का समझ में आ गया? तो ये बात क्लियर हो गई। What is minimum Subscription? The minimum amount which in the opinion of the directors must be raised by issue of shares. और कितने परसेंट होना चाहिए? 90%। इतनी बातें सबको क्लियर हो गई? इतनी बातें बच्चों क्लियर हो गई सबको? चलिए, क्वेश्चन उठता है कि सर ये करेंगे क्या पैसा? ऑब्वियस सी बात है, अचार तो डालेंगे नहीं इस पैसे का। कंपनी ने कोई प्रॉपर्टी खरीदी, आई रिपीट चिल्ड्रन, कंपनी ने कोई प्रॉपर्टी खरीदी, from where the money would be paid? Minimum Subscription. Company register होने से पहले देयर अमाउंटेड सर्टेन एक्सपेंसेस। इन एक्सपेंसेस को हम क्या बोलते हैं? Preliminary. What? Preliminary, prior to the setting up. इनका भी पेमेंट कहां से होगा बच्चों? मिनिमम Subscription से। हमने प्रॉपर्टी खरीदी लेट अस से 5 करोड़ की, और प्रीलिमिनरी एक्सपेंसेस मान लीजिए थे 1 करोड़। व्हाट्स द टोटल बच्चों?
सिक्स करोड़। जिससे प्रॉपर्टी खरीदी वो रेडी नहीं है इंतजार करने के लिए कि प्रॉपर्टी ले जाओ, कल को पैसा आएगा तो हमको दे देना। ना ही प्रीलिमिनरी एक्सपेंस जहां पे खर्च कर रहे हैं वो भी रेडी नहीं है, सपोर्ट ही नहीं कर रहा हमको कोई। What we did, हमने बैंक से पैसा बोरो कर लिया। I repeat children, bank से पैसा बोरो कर लिया। अब जब मिनिमम Subscription हो जाएगा, पैसे आ जाएंगे, तो this money will be used to pay back what? Borrowed money. तो बैंक से पैसा बोरो करके इन दोनों को दे दिया। अब जब पैसे आएंगे तो हम बोरोइंग्स अपनी क्लियर कर देंगे। क्लियर? अभी अभी मैंने आपको बताया there is a person who takes the responsibility to get all the shares sold. He is named as an underwriter. Undertaker मत समझ लेना, डब्ल्यू डब्ल्यू ई वाला underwriter. Will this person be working free of cost for us? No, he'll charge some commission or remuneration. कहां से देंगे उसका remuneration children? From minimum subscription. बात समझ में आई कि नहीं आई? खोपड़े में बात गई। और ये सारे खर्चे पूरे करने के बाद whatsoever money is left that will be used for doing business. Titled as what children? तो कंपनी अपने बिजनेस को करने के लिए पैसे यहीं से अरेंज करेगी और इन सारे पेमेंट्स को भी यहीं से किया जाएगा। समझ में आई बात बच्चों? यस और नो? नहीं आई बात? आ गई। क्लियरली अंडरस्टूड एवरीबॉडी? कंफर्म? आगे चलें। तो अंडरराइटर्स कंपनी के बारे में बहुत बढ़िया बढ़िया गुणगान गाएंगे या कंपनी की इंसल्ट करेंगे? अप्रेस करेंगे, अपलॉड करेंगे, अच्छा अच्छा बोलेंगे ना? क्यों अच्छा अच्छा बोलेंगे? कमीशन मिलना है। तो ऐसे तो ये लोग झूठ भी बोल सकते हैं, इतना अच्छा बेच दिया, मतलब बोल दिया कि इतना अच्छा था ही नहीं। तो सेबी बच्चों पागल नहीं है। Securities and Exchange Board of India ने बोला कि अंडरराइटर्स कंपनी की तारीफ अनजस्टिफाइड भी कर सकते हैं। आपने बच्चों शोले मूवी देखी है? मौसी के पास कौन जाता है, जय या वीरू? अरे अमिताभ बच्चन या धर्मेंद्र? अमिताभ बच्चन शादी की बात करने के लिए। किसकी शादी की बात? अपने दोस्त धर्मेंद्र की। किससे? मौसी शादी करवाएगा बेवकूफ कहीं के, बसंती से। समझ में आ गया? और ढेर सारी बातें मौसी को बोलता है वो। मौसी कहती वाह सौ बुराइयां हैं तुम्हारे दोस्त में, बट तारीफ करते तुम्हारा मुंह थकता नहीं। तो ये अंडरराइटर भी तो जय हो सकता है जो इस वीरू की तारीफ कर दे। सही बात है कि नहीं? तो इसलिए सेबी ने बोला है अंकल जी तीन परसेंट शेयर आपको खरीदने पड़ेंगे कंपलसरली। तीन साल तक आप इसको बेच के भाग भी नहीं सकते। दूसरों को फंसा रहे हो, पहले खुद फंसो।
खोपड़े में बात गई। और मैं हूँ संकट मोचन बैंक ऑफ इंडिया। मैंने इस कंपनी के डायरेक्टर को बोला हमारे यहाँ पैसा ले लीजिए अपने लोगों का, हम भी आपकी तारीफ कर देंगे। तो अगर हम झूठी तारीफ करें, I repeat, हम झूठी तारीफ करें तो we are cheating the public. तो सेबी बोलता है डायरेक्टर साहब जिसके बैंक में पैसा जाएगा और जिनको आप अंडरराइटर बनाओगे उनको मिनिमम शेयर्स कंपलसरी खरीदने पड़ेंगे, और तीन साल पाँच साल का लॉक इन पीरियड है, उससे पहले वो बेच के भाग नहीं सकते। It's just like that. हमारे इंडिया में बच्चों नेशनल हाईवेज बनते हैं, स्टेट हाईवेज बनते हैं, तो जो हमारा so called ministry of road transport है वो गारंटी लेती है कि दस साल तक अगर इस हाईवे में क्रैक आया you will be penalised. तो कंपनीज कॉन्ट्रैक्ट्स करती हैं, दस साल का कॉन्ट्रैक्ट, बीस साल का कॉन्ट्रैक्ट, वारंटी कवर देती हैं कि दस साल तक हाईवे में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, आई तो we'll repair it free of cost. तो वैसे ही अंडरराइटर्स को कितना परसेंट खरीदना पड़ता है? थ्री परसेंट। ये एक स्टैंडर्ड फिगर है children, time to time, case to case it keeps on changing. Okay, वैसे ये सिलेबस में नहीं है, आप पढ़ लीजिए, आपको काम आएगा। तो आप ये मेरे से क्वेश्चन पूछेंगे शायद अभी, या आप पूछते अगर मैं ना बताता, sir why underwriters are so called taking so much pains only for commission? हाँ भाई ठीक है, तो अंडरराइटर झूठ बोल सकता है, इतनी झूठी तारीफ कर दी, इतनी झूठी तारीफ कर दी, अरे ये बहुत बढ़िया कंपनी है, ये पता है शाहजहां के पोते हैं उनकी कंपनी है, ताजमहल भी है इनके वगैरह, सब झूठ झूठ। तो सेबी कह रहा है भाई ये तो झूठ बोल के कुछ ज्यादा ही बोल गए, तो पहले तुम खुद फंसो, तीन परसेंट शेयर तुमको खरीदने पड़ेंगे। अंडरस्टूड चिल्ड्रन? अंडरस्टूड चिल्ड्रन? जैसे आपने प्राइम मिनिस्टर जी को घर पे डिनर पे इनवाइट किया और मेरे को भी इनवाइट किया, तो आप कहेंगे सर पहले खाना आप खाइए, अगर जहर हुआ प्रधानमंत्री ना मरे पहले आप निपटे हैं। लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? चलिए, तो पीपल अंडरस्टूड चिल्ड्रन? तो ये आठ दिन की लिमिट जो है ये रिसेंट अपडेट है, पहले ये लिमिट साठ दिन और एक सौ बीस दिन की हुआ करती थी, और पंद्रह परसेंट का रिसेंट अपडेट है, पहले ये बारह परसेंट होता था। तो प्लीज इन बातों को लिख लें बच्चों। समझ गए भाई सब लोग? पीपल अंडरस्टूड? तो भाई मिनिमम सब्सक्रिप्शन समझ में आ गया पक्का? अब बच्चे कहेंगे सर चार लाइन का था, इतना ज्ञान आप दे दिए इसके ऊपर। इतना ज्ञान बच्चों इसलिए दिया गया है। अभी मैं आपको दो मिनट की एक स्टोरी सुनाऊँगा, और ये झटका खाया हुआ जो इंसान होता है ना, वो कदम फूक फूक के रखता है। कहावत सुनी होगी, दूध का जला कोल्ड ड्रिंक भी स्ट्रॉ से पीता है। ध्यान से सुनिएगा, आप बीता एक्सपीरियंस है बच्चों, और आपको सुनने के बाद बहुत हँसी आएगी, बहुत हँसी आएगी कि सर स्टूडेंट सब एक ही जैसे होते हैं। ध्यान से सुनिएगा। I was a student in class twelfth. I gave my ISC board exam in the year 1998, पच्चीस साल हो गए। और ट्वेल्थ क्लास में हमें एक चैप्टर पढ़ाया जाता था एनपीओ। अब ये सीबीएसई के सिलेबस से हट चुका है, नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशंस। ठीक है, हमारे क्लास ट्वेल्थ के सिलेबस में एनपीओ भी था और जॉइंट स्टॉक कंपनीज भी था। हमने सो कॉल्ड जब अपने स्कूल का एग्जाम दिया, जैसे यूनिट टेस्ट आप लोग का होता, हमारे जमाने में भी होता था, तो वहां पे हमने एनपीओ चैप्टर पढ़ लिया था, बट शेयर्स चैप्टर पूरा नहीं पढ़ा था। पूरा नहीं पढ़ा था मतलब एंट्री आती थी, अकाउंटिंग पूरी आती थी, वो कभी गलत नहीं होता था। थ्योरी हमारे टीचर्स बहुत कम पढ़ाया करते थे। और एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया गया, what is meant by minimum subscription. आपसे अगर पूछा जाएगा थ्री मार्क्स का तो लिख लेंगे ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और हमने एनपीओ भी क्योंकि पढ़ा हुआ था, ये जो टर्म है सब्सक्रिप्शन, ये बच्चों एनपीओ में भी आता है। कैसे आता है? Members pay the money to the organisation every year और every month, that is known as subscription. जो मेंबर, जैसे आपके पापा ने इस्कॉन की मेंबरशिप ली है तो वो हर साल कुछ पैसे देते होंगे, तो that is subscription. Rotary club के मेंबर हैं, हर साल कुछ फीस देते हैं, तो that is subscription. और कंपनी में क्या है मिनिमम सब्सक्रिप्शन, आप समझ गए, समझ में आ गया? तो वहां पे क्वेश्चन आया, मैंने कहा अरे मिनिमम सब्सक्रिप्शन, सब्सक्रिप्शन पड़ा है, मिनिमम जोड़ देते हैं, बन जाएगा मिनिमम सब्सक्रिप्शन। तो मैंने लिख दिया minimum amount which the member of an NPO is supposed to pay to the organization for its well proper working is known as minimum subscription. वही India Got Talent, something is better than nothing. कुछ भी नहीं आता तो कुछ बकवासी लिख के चले आओ कम से कम। तो बाद में जब कॉपी देखी, ऑडी के सिंबल बने थे, मेरी खोपड़ी चकरा गई, है क्या ये? टीचर ने मार्क्स क्यों काट दिए? I went, teacher भाई जैसे सब बोलते हैं, उन्होंने बोला अरे बेवकूफ, ये जॉइंट स्टॉक कंपनी का मिनिमम सब्सक्रिप्शन अलग होता है, open to this page number. मैंने कहा सर जी बता दिया होता तो पढ़ लिए होते इसको भी। समझ में आया कि नहीं आया? इसीलिए मैं जरा थ्योरी पे ज्यादा फोकस करता हूं, क्योंकि भाई प्रैक्टिकल एंट्री वगैरह तो हर बच्चा कर लेगा, थ्योरी अगर आपने ठीक से नहीं पढ़ी ना तो आज के जमाने में आप एमसीक्यू में निपटेंगे सबसे पहले। तो इसलिए पूरा कंटेंट पढ़ना बहुत जरूरी है। Got it clear? तो स्टोरी अच्छी लगी हो पर्सनल एक्सपीरियंस की, वीडियो अपलोड होगा तो ठेंगा दिखा दीजिएगा एक बढ़िया, आगे वीडियो फॉरवर्ड भी कर दीजिएगा दस लोगों को। समझ में आया कि नहीं आया? चलिए, ये बात सबको समझ में आ गई। चलिए, शैल I proceed further children? कोई डाउट तो नहीं आता? कोई डाउट तो नहीं? चलो, तीन पार्ट्स में हम शेयर्स पढ़ते हैं चिल्ड्रन। The first part is कि जब हम शेयर देकर पैसे लेंगे या कोई चीज ले लेंगे। What is that बताऊंगा। शेयर होल्डर टाइम पे पैसे नहीं दे पा रहा या दे रहा है, देर से दे रहा है पैसे, और हमें गुस्सा चढ़ा, हमने लीगल प्रोसीडिंग्स ली उसके खिलाफ और उसके शेयर्स को कैंसिल कर दिया, नोन एज what? Forfeiture. वैसे ही जैसे आप बैंक से लोन लेते हैं और लोन नहीं पे कर पाते तो बैंक प्रॉपर्टी सीज कर देता है ना, तो we call it as what? Forfeiture. कुछ बच्चे इसको फोर फुटूरे बोलते हैं, वो छोले भटूरे बेचेंगे, तो it is not four फुटूरे, it is forfeiture. और उसके बाद इन शेयर्स को फिर से किसी को चिपकाएंगे, कॉल्ड एज what? मतलब बेचेंगे, रीइश्यू। So chapter is merely divided into how many parts children?
Three parts. खोपड़े में बात गई, issue, forfeiture and री इशू। सबसे ज्यादा अकल आपको यही लगानी है। यहाँ पे एक Journal Entry, यहाँ पे एक एंट्री, बस खत्म कहानी। पूरा ज्ञान यहीं पे मिलेगा। समझ आया? ये ज्ञान आता होगा तो इसको समझ पाएंगे, ये समझेंगे तो ये समझ पाएंगे। ओके, चलिए let's proceed further children, let's proceed further. तो first and foremost, first and foremost we are issuing shares at a price equal to what children? Face value. मैं आपके लिए एक शेयर सर्टिफिकेट बना देता हूं यहाँ पे। इस तरह के सर्टिफिकेट चिल्ड्रन आपको नजर आते हैं। Let us से लिख के आएगा X N company limited dot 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 dot, face value rupees ten. तो कंपनी ने अपने शेयर की एक मैथमेटिकल रिप्रेजेंटेशन लोगों को in terms of money they the. That was called as what? Face value. और जब हम इसी के इक्विवेलेंट प्राइस पे शेयर बेचेंगे children, the condition is known as issue of shares at par. Par का मतलब होता है इक्विवेलेंस, पार का मतलब होता है equivalence, and equivalence to what? Face value. So share of rupee 10 is issued to the public at what price children? 10 rupee. Sir share सिर्फ 10 का ही होता है? नहीं, 10, 50, 100 कुछ भी हो सकता है। सर सत्ताईस रुपए चालीस पैसे का हो सकता है। कैलकुलेशन में प्रॉब्लम्स आता है, इसलिए बेवकूफियां नहीं की जाती हैं। We always keep it a proper number. 10 हो सकता है, 50 हो सकता है, 100 हो सकता है, 25, 30, कुछ भी हो सकता है, बट ये डेसिमल नंबर नहीं होता। तो लोगों को समझ में आ गया what is issue of shares at par? Everybody पक्का? प्लीज अपनी शीट में इस कंटेंट को जरा मार्क कर लीजिए, अंडरलाइन कर लीजिए।
Yes sir.
चलिए, तो पार वर्ड का मतलब समझ में आ गया? पार वर्ड का मतलब समझ में आ गया? पार वर्ड का मतलब समझ में आ गया? 20 डेसिबल से ऊपर सुन पाता हूं मैं। My ears are not trained on infrasonic and ultrasonic voices. Par word का मतलब समझ में आ गया? पक्का? कंफर्म? चलिए बढ़िया, सुनने को तैयार हो जाइए, मजा आएगा आपको। What is meant by issue of shares at par? Sir ये तो इतना आसान है, सर इतना आसान है, कोई भी लिख लेगा। अभी मैं आपको बताता हूं कितना आसान है ये। लिखिए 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 लिखिए। What is meant by issue of shares at par? हर बच्चा रट के जाता है, हर बच्चा एग्जाम में लिख के आता है, बट एग्जाम वाले क्वेश्चन क्या पूछते हैं?
What is meant by subscription at par? Question पूछा गया, पापा के ऑफिस का एड्रेस क्या है? आपने अपने स्कूल का एड्रेस बता दिया। क्यों? क्योंकि पापा हमको पहले स्कूल छोड़ते हैं, फिर अपने ऑफिस जाते हैं, तो वही एड्रेस होगा, क्योंकि आपने कभी उनको देखा ही नहीं उसके आगे जाते हुए। सो सीबीएसई ने 2009 में ये क्वेश्चन पूछा था बच्चों। Majority people who were asked subscription at par wrote issue at par. समझ में आया? समझ में आया? Subscription at par is totally different from issue at par. Issue at par का मतलब जितनी फेस वैल्यू थी उतनी ही प्राइस पे आपने इशू कर दिया। Your face value equals to what? Issue price. And what is subscription at par? अगर आपको याद हो तो issued capital is equal to subscribed capital. Maruti Suzuki India Limited एक करोड़ नंबर ऑफ शेयर्स बेचना चाहता है। People also applied for one crore number of shares. यहाँ पे नंबर ऑफ शेयर्स का खेल है बच्चों। Got it clear? Demand और सप्लाई का गेम है। We call it as subscription at par. यहाँ पे किस प्राइस पे बेचेंगे, it is known as issue at par. समझ में आई बात? तो मारुति वालों ने हंड्रेड कार्स का प्रोडक्शन किया, लोगों ने बुकिंग भी हंड्रेड की कराई। It is known as what? Subscription at par. Maruti ने अपनी गाड़ी का प्राइस रखा साढ़े ग्यारह लाख और पब्लिक को साढ़े ग्यारह लाख पे बेचा, ना महँगी ना सस्ती। It is known as what? Issue at par. तो issue at par is a pricing concept and subscription at par is a demand and supply concept. फर्क समझ में आया? कितना फूक फूक के कदम रखना पड़ेगा, नहीं तो फूक दिया जाएगा। कितने में बेचेंगे कितने का share, it is issue at par. How many number of shares we wish to issue and what number of shares people wish to buy. If it is equal, we call it as what? Subscription at par. 5000 laptops Apple वालों ने मैकबुक प्रो के नाम पे लॉन्च किए मार्केट में और 5000 कस्टमर्स ही खरीदना चाहते हैं। क्या कोई excess demand, short demand, excess supply, short supply होगी? नहीं होगी। It is subscription at par. Got it clear? जो लैपटॉप का लॉन्च प्राइस था उसी पे शॉपकीपर्स बेच रहे हैं। It is issue at par. समझ में आई बात? समझ में आई बात? तो issue at par will tell कि कितने रुपए का शेयर कितने रुपए में जा रहा है। फेस वैल्यू जितनी थी उतने में ही हम उसको बेच रहे हैं। Subscription, what is the issued capital and that is equivalent to subscribed capital. 10 chapatis mummy cooked and 10 chapatis guests are demanding to eat. It is what?
Subscription at par. आपने सोचा था गेस्ट लिफाफा 1100 का बना के लाएँगे, 1100 का ही बना के लाए। It is issue at par. दोनों में बात समझ में आई? लगा दीजिएगा इसको आज व्हाट्सएप के स्टेटस पे, difference between issue at par and subscription at par. Majority को तो लगता है कि ये एक ही है, एक नहीं है। हाँ, एक किन के लिए है? जो सिर्फ इसको पढ़ते हैं और आंसर इसका है तो वो भी यही लिख के चले आते हैं। अंडरस्टूड दिस? अंडरस्टूड दिस? चलिए, शैल आई प्रोसीड फर्दर? तो बच्चों कंपनी जो है वो पूरे पैसे एक साथ नहीं मांगेगी। पुराने जमाने में, आज तो एक साथ मांग लेती है। The first stage is application, second is allotment. हम सबसे पहले आपको बोलेंगे न्यूज़पेपर में एडवर्टाइजमेंट देख लीजिए, हमारे बारे में जान लीजिए, go to the bank, go to the stock broker, उससे मिलिए जाके और बोलिए कि हम इस कंपनी का शेयर खरीदना चाहते हैं। इफ इट इज आईपीओ, वो आपसे एक एप्लीकेशन फॉर्म भरवा लेगा, डिमांड ड्राफ्ट या चेक ले लेगा। बट आज की तारीख में बच्चों आईपीओ कम फेमस है, ई आईपीओ ज्यादा फेमस है। ई आईपीओ बोले तो इलेक्ट्रॉनिक आईपीओ। आपका ब्रोकर नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की वेबसाइट खोलेगा, उस वेबसाइट पे क्लिक करेगा ई आईपीओ के बटन को, सारे क्रेडेंशियल्स आपके फिल कर देगा, name, date of birth, bank account वगैरह वगैरह सब कुछ। आप शेयर्स खरीदना कितने चाहते हैं? कुछ कंपनीज लॉट साइज डिसाइड करती हैं, like in multiples of 10, in multiples of 50, in multiples of 20। भाई या तो 10 खरीदिए, या तो 20, या तो 30, या तो 40, इधर 50 और 100 और 150 और 200, लॉट में ही खरीदना पड़ेगा। कुछ कंपनीज का मिनिमम लॉट साइज एक शेयर का भी होता है, आप एक ले लें, दो ले लें, चार ले लें, आपकी मर्जी। इज दैट क्लियर? फिर आप अपने बैंक अकाउंट डिटेल्स फिल करेंगे, उसके बाद आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा, आपको ऑनलाइन पेमेंट कर देना पड़ेगा। It is known as application हो गया। अब कंपनी आपका फॉर्म चेक करेगी, you are fit and fine person और not, know your client, KYC complete करेगी। उसके बाद फाइनल कर दिया, हाँ आपको शेयर देना है। Next company will demand what? Allotment, and thereafter they will demand various calls. तो सर सारा पैसा एक साथ? यस, एज ऑफ टुडे तो सारा पैसा एक साथ होता है, बट कंपनीज एक्ट में कोई कंपल्जन नहीं है कि आपको पूरा पैसा एक साथ ही मांगना है चिल्ड्रन। आप मल्टीपल स्टेजेस पे भी मांग सकते हैं। And what should be the minimum time gap between two stages children? 1 month. ये क्वेश्चन आईसी 2006 के पेपर में पूछा जा चुका है। What is the minimum time gap between two calls? The answer is 1 month. पहले 2 महीने था, बाद में रिड्यूस करके इसको 1 मंथ कर दिया गया। पूरा एक साथ लेना चाहते हैं आप ले सकते हैं, नो प्रॉब्लम, बट अगर आप इंस्टॉलमेंट्स में ले रहे हैं तो minimum time gap is 1 month. समझ में आई बात? समझ में आई बात? Be quick to this, be quick to this.
So let's continue further. So children, when stages are multiple, तो डेफिनेटली आपकी अकाउंटिंग ट्रीटमेंट भी मल्टीपल होगी। I want everybody to answer me, what is the journal entry, children, for started business with cash?
Cash account capital.
Very good. It is cash account debit to capital account. Is this visible to everybody? इसी एंट्री पे आपको रिसर्च करना है children, cash account debit to capital पे। कैसा रिसर्च होगा? Let's start. Ready everybody? तो सबसे पहली आपकी कौन सी स्टेज होगी चिल्ड्रन? एप्लीकेशन मनी। बैंक में पैसे आएँगे, आप झोला भर के बोरा भर के पैसा कैश नहीं मंगवा सकते, तो it is bank account debit. Who will be giving you the money? Applicants. कौन पैसा देंगे? एप्लीकेंट्स। तो children, they are the giver और रिसीवर? गिवर। तो rule is debit the receiver, bank में पैसा आ रहा है, and credit the giver. Is this much understood well? Debit the receiver, credit the giver. Bank artificial personal account. जो लोग आपको एप्लीकेशन के पैसे दे रहे हैं children, they are represented using equity share application account. Why application? Because the stage is so. Why share? It is not one person's money, it is many people's money. Share दो तरह के होते हैं generally, one is preference, other is equity. ये आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ा होगा, तो मैं इस पे आपको खास फोकस नहीं देने वाला अभी। तो इक्विटी शेयर बेसिकली वो शेयर होता है जहाँ पे कंपनी को प्रॉफिट अगर हो भी गया, वो चाहेंगे तो डिविडेंड देंगे, चाहेंगे तो डिविडेंड नहीं देंगे, एंड आपके कंपनी में वोटिंग राइट्स होते हैं। प्रेफरेंस शेयर होल्डर्स के वोटिंग राइट्स नहीं होते हैं। प्रॉफिट हो गया तो उनको डिविडेंड कंपलसरली मिलेगा ही मिलेगा। तो ये एंट्री समझ में आ गई? Rule is clear, debit the receiver, credit the giver. So whatsoever number of shares are applied, children, we'll multiply it by what? Application money per share. इतनी बात सबको समझ में आती है कि नहीं? कंफर्म? अब कंपनी ने सोचा कि भाई जिन लोगों को शेयर्स देने हैं, चलिए उनके घर में चिट्ठी भेज दें और उनको खुशखबरी दे दें कि भाई आपको शेयर्स मिल गए। तो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन जो ऊपर आपने क्रेडिट किया था, आप उसे क्लोज करने के लिए क्या करेंगे बच्चों? Debit. And ultimately capital when increases, modern rule says what? Credit the increase. तो entry for application money received would be what? Bank account debit to equity share application, and transfer entry is equity share application to equity share capital. खोपड़े में बात गई? अब ध्यान से सुनिएगा, ध्यान से सुनिएगा। चलन, application application got cancelled, correct? What is left children?
Bank account debit to equity share capital. अगर मैं इक्विटी शेयर वर्ड को उड़ा दूँ and I replace bank with what is called as cash, what is the entry that I make children? हो गया ना कैश टू कैपिटल, क्योंकि लोग ढेर सारे हैं इसलिए शेयर वर्ड आ गया, वैरायटी होती है शेयर की इसलिए इक्विटी आ गया, because stages multiple है तो एप्लीकेशन अलॉटमेंट के नाम आ गए, है वही कैश टू कैपिटल, कोई बहुत बड़ी रॉकेट साइंस नहीं है। तो चंद्रयान भी वैसा ही रॉकेट है जैसे दिवाली में आप रॉकेट बजाते हैं, बट वो रॉकेट ऊपर जाके फट के नीचे आता है, ये ऊपर जाके तरक्की करेगा। समझ गए बात को? चलिए, so people understood the entry बच्चों। आफ्टर एप्लीकेशन हम नेक्स्ट स्टेज लोगों से डिमांड करेंगे। कौन सी बच्चों? अलॉटमेंट। सो लोगों के पास शेयर तो है but they have not given our money, so they are children indebted to us, yes और no? So they are the debtors and debtors belong to the category of what? Asset increase करता है तो modern rule says what? Debit and credit the increase in capital. खोपड़े में बात गई। एंड इन फ्यूचर जब अलॉटमेंट मनी मिलेगा, so will it be coming in cash to us? No, it will be kept where? In the bank, and bank is what children? Receiver. और आप इन लोगों से पैसे ले रहे हैं। Earlier they were the debtors, now they are giving the money. Who they are children? Who they are? Giver. So entry पैसा मांगने की, ऐसे हाथ फैला लेंगे भिखारी की तरह, प्रोफेशनल भिखारी। Equity share allotment to equity share capital, और पैसा मिलने की एंट्री बच्चों bank account debit to equity share allotment. Again applying the logic, चलो equity share capital, equity share capital cancel हो जाएगा। What is left out? Sorry, just hold on, मैंने गलत अकाउंट कैंसिल कर दिया। Equity share allotment and equity share allotment get cancelled. What is left children? Bank to equity share capital. In place of equity share capital, if I remove equity share and, uh, remove bank and substitute this bank with cash, what's the journal entry children? Cash to capital. Same वही एंट्री आ गई started business with cash वाली, और a very great rocket science. समझ गए पक्का? प्लीज ये अपडेट करिए चिल्ड्रन। वैसे तो मैंने रूल्स में लिखा हुआ है, debit the increase in the indebtedness of the shareholder and credit the increase in capital. Here it is debit the receiver and credit the giver. हाँ पूछे ध्रुव जी।
सर दो एंट्री पास
हाँ, ये भी एक प्रश्न है सर, दो एंट्री पास करने की जगह कट पीट के एक ही कर दें, bank account debit to equity share capital, बिल्कुल कर देते, बट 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 हम पहले अगर इस एंट्री को पास नहीं करेंगे तो दो प्रॉब्लम्स होंगी। पहली प्रॉब्लम, आपका अक्रूअल बेसिस बुरा मान जाएगा। दूसरी प्रॉब्लम, आप कुछ लोगों से पैसे कलेक्ट करने भूल जाएँगे। ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, ध्यान से सुनिएगा। ये इलेवेंथ क्लास में बताया था while teaching going concern concept. Goods sold to X on credit 50,000, सुनाई पड़ गया? Cash received from X 10,000. What is the entry for cash received children? Cash to X कितना? 10,000। कितने पैसे एक्स से बच्चों मिल गए? कितने बचे हैं? कैसे पता? कैसे पता? 50 तक कहाँ है? कहीं लिखा है स्क्रीन में नजर आ रहा है कहीं पे? नहीं है ना? तो अगर आप बच्चों क्रेडिट सेल नहीं रिकॉर्ड करेंगे, एक्स टू सेल्स 50,000, क्या आपके पास रिकॉर्ड होगा कि आपको 10 मिल गया तो कितना बचा? नो। सिमिलरली अगर हम इस एंट्री में लिखेंगे ही नहीं कि हमको 2 करोड़ रुपए चाहिए, और यहाँ पे जब हम लिखेंगे कि हमको 1.95 करोड़ मिल गया, मतलब 0.5 करोड़ अभी भी पेंडिंग है। So this first entry becomes compulsory और नॉट? इसलिए हम ड्यू और रिसिप्ट दोनों की एंट्री करते हैं ताकि रिकॉर्ड मिसमैच ना हो जाए। इसी को तो अक्रूअल बेसिस बोला जाता है। बेसिकली अक्रूअल बेसिस में हम फोकस इनकम और एक्सपेंसेस का भी कर देते हैं साथ में। ओके, तो पीपल अंडरस्टूड दो दो एंट्री आपको क्यों करनी पड़ती है? गॉट इट? चलिए, फॉर्मूला वही अमाउंट का, number of shares allotted into allotment money per share. तो चलो, यहाँ तक किसी को प्रॉब्लम? यहाँ तक सब समझ गए? पक्का अपडेट कर लीजिए इतना। नेक्स्ट चिल्ड्रन, अब कॉल का पैसा लेंगे। कॉल का फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ कुछ भी नाम हो सकता है। तो फर्स्ट कॉल है तो क्या लिखेंगे? इक्विटी शेयर। अगर फर्स्ट कॉल ही आखिरी कॉल है तो we'll write first and final. और सर फर्स्ट सेकंड थर्ड है तो यहाँ पे फर्स्ट कॉल, फिर सेकंड कॉल, फिर थर्ड एंड फाइनल। तो डैश इंडिकेट्स द नंबर। तो अगेन बच्चों उनके पास शेयर्स तो रखे हुए हैं, but they have not paid the money. Again they are indebted to us, they act as debtors and money is due from them, they are the assets basically. तो आप इन्हें डेबिट कर देंगे। In future when they will give you the money, आप इन्हें गिवर बोल के क्रेडिट कर देंगे। एंड कैपिटल बनेगी इस पैसे से, when capital increases what to do children? Credit. तो entry for call due is equity share call account debit to capital, bank account debit to equity share call, the entry for receipt. समझ में आ गई बात? समझ में आ गई? यहाँ पे भी वही कॉमन सेंस अप्लाई कर लेते हैं। Equity share call and equity share call gets cancel children. Equity share को यहाँ से उड़ा दें and in place of bank if I write cash, what would be the journal entry children?
Cash to capital, वही सेम इलेवेंथ क्लास वाली एंट्री आ गई कि नहीं आ गई है? क्योंकि number of people were more तो शेयर वर्ड आ गया। मल्टीपल स्टेजेस पे मनी इज बीइंग डिमांडेड तो आपको मल्टीपल एंट्रीज करनी पड़ रही है। Got it clear? Eleventh class में एंट्री पढ़ते थे ना, स्टार्टेड बिजनेस विद कैश, और कभी कभी क्वेश्चन लिख के आता था फ्रेश कैपिटल इंट्रोड्यूस्ड, तो वो भी एक तरह का अलॉटमेंट और कॉल मान लीजिए आप, एक ही बात हो गई। चलिए तो बच्चों ये सारी एंट्रीज समझ में आ गई, पक्का कंफर्म? एक क्वेश्चन का जवाब और दे दीजिए। एप्लीकेशन के टाइम पे चिल्ड्रन रिसिप्ट पहले हुआ, बैंक वाली एंट्री पहले आई, but at the time of allotment and call children ये बैंक वाली एंट्री सेकंड प्लेस पे आ गई है। आंसर इज स्टार्टिंग में वी डू नॉट नो कि किसके पास हमारे शेयर जाएँगे, तो किस राइट से हम पैसा मांगे। तो एट द वेरी बिगनिंग जितना मिल गया उतना लिख लो, उतना रख लो। Now we'll send the demand notice to them, now your allotment is due, mister so and so, now your call money is due, kindly pay it as soon as possible. तो एप्लीकेशन पे आप रिसिप्ट की एंट्री पहले करेंगे और ट्रांसफर की बाद में। But on other stages the entry for due will be passed first, followed by, followed by receive. जब आपका स्कूल में एडमिशन हुआ बच्चों, तो सबसे पहले तो आपने फीस दे दी ना, क्या स्कूल वाले आपको नोटिस देना थे घर पे ये फीस ड्यू है आपकी? No. But second time onwards when it is delayed they will serve you a प्रेम पत्र। इतनी बात समझ में आई? तो एंट्रीज तो आसान है, बट मैंने इन एंट्रीज के लिए एक ब्रह्मास्त्र सोचा आपको दे दूँ। तो बच्चों एक ब्रह्मास्त्र आपके सामने आने वाला है। Draw a diagram like I am drawing. So calls could be 3, 4, 5, 6, 7, any in number, but stages तीन ही होंगी चिल्ड्रन हमेशा। एक एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट, फिर ढेर सारी कॉल्स हो सकती हैं। Draw the format. Application stage, after that we have what children? Allotment, and then we have what? Calls. Two type of entries are done, firstly and secondly. ध्यान से सुनिएगा बच्चों, ध्यान सुनिएगा। At the time of application, receipt entry would be done first. I repeat, receipt entry would be done first, followed by transfer. Whereas in case of allotment and call children, due entry would be done first and receipt entry would be done later. Is this much understood well? Children, is this much understood well? चलिए, In receipt entry बच्चों money will come in और go out? Come in. Will it be coming in cash? No. So whensoever money comes in, आप क्या करेंगे बच्चों, बैंक को डेबिट करेंगे। Is that understood well? Is that understood well? And whensoever money will come in, children, it will come in for a particular stage, that is application. Stage could be allotment, and at last the stage could be call. So when money is coming in, we debit bank saying debit the receiver, yes or no? और जिन लोगों से पैसा ले रहे हो, they are the givers. तो particular stage would be credited. I repeat children, particular stage would be credited. Logic समझ में आ गया? रिसिप्ट की एंट्री है तो बैंक डेबिट, स्टेज क्रेडिट, सब में वही चल रहा है। एप्लीकेशन का स्टेज है तो इक्विटी शेयर एप्लीकेशन, अलॉटमेंट का स्टेज है तो इक्विटी शेयर अलॉटमेंट, कॉल का है तो to equity share first second, जो भी कॉल होगी। Is this much understood well by all? समझ में आ गई बात? अपडेट फास्ट बच्चों। मूविंग अहेड, ट्रांसफर के केस में taken for granted, I repeat children, transfer के केस में taken for granted, I repeat, transfer and due के केस में चिल्ड्रन टेकन फॉर ग्रांटेड, आप कैपिटल को क्या करेंगे? क्रेडिट। इसी पर्पस के लिए तो आपने सो कॉल्ड शेयर्स बेचे थे। कैपिटल आएगा, कैपिटल इंक्रीज होता तो क्रेडिट। फर्स्टली आपके पास पैसे एप्लीकेशन के आएँगे, then you will demand allotment, then you will demand calls. In case of allotment and calls, the shareholders are indebted to you, so you will debit them. यहाँ पे क्लोजर है, पहले क्रेडिट किया था स्टेज को, फॉर क्लोजिंग क्या करेंगे? डेबिट। सो एप्लीकेशन के टाइम पे रिसिप्ट की एंट्री पहले होती है बच्चों, बट अलॉटमेंट और कॉल्स में secondly. In case of so called application, transfer entry is done secondly. वैसी ही ड्यू एंट्रीज हैं अलॉटमेंट और कॉल्स की जो सबसे पहले हो। पीपल अंडरस्टूड? तो आपकी एंट्रीज को एकदम शॉर्टेस्ट स्पेस में लिख दिया। Bank to share application, share application to share capital, share allotment to share capital, bank to share allotment, share first call to share capital, bank to share first call. Stage का क्या नाम है ये यहाँ पे लिखा हुआ है, समझ गए? कोई बच्चे कहेंगे सर आपको कैपिटल को नीचे लिखना चाहिए था, कोई फर्क नहीं पड़ता, ट्रिकी तो है ही। समझ गए सब लोग बच्चों, समझ गए? Update super quickly.
Anybody still writing? सब लिख चुके हैं? चलिए मूविंग अहेड। सो बच्चों ये सारी एंट्रीज जो यहाँ पे इतनी भयंकर भयंकर आपको नजर आ रही है, मैंने इसी को शॉर्टकट में समझा दिया। और अगर call first second third fourth होगी तो accordingly you will pass the entries. बच्चों इतना क्रियाक्रम करने में definitely there would be some expenses also. Debit all expenses, credit the giver. Debit all expenses, credit the giver. फिर पीएल में ट्रांसफर करेंगे एक्सपेंस को, तो एंट्री क्या बन जाएगी children? PL account debit to share issue expense. But ये एंट्री एज ऑफ टुडे गलत है, आपको लिखना पड़ता है चिल्ड्रन स्टेटमेंट ऑफ पीएल। ये आगे वाला प्रीमियम भूल जाइए अभी। Statement of PL account debit to share issue expense. Sir what is this statement of PL? जब मैं आपको पार्ट बी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स में मैनेजमेंट अकाउंटिंग पढ़ाऊँगा, then I let you know कि prior to the enactment of Companies Act 2013 children, हर कंपनी मैन्युफैक्चरिंग ट्रेडिंग पीएल बनाती थी, जैसे आप इलेवेंथ क्लास में बनाते थे। But after the enactment of Companies Act 2013, none of the companies prepare trading PL. Rather they prepare what? Statement of PL. So the entry is not PL to share issue expense, rather it is statement of PL to share issue expense. Got it? तो यहाँ पे कंटेंट लिखा भी है जो मैंने आपको अभी समझाया, बट आपने लिख लिया तो आपको ज्यादा याद हो जाएगा। तो कंटेंट इज वेल अंडरस्टूड चिल्ड्रन। तो एप्लीकेशन पे रिसिप्ट की एंट्री पहले होगी, ट्रांसफर की बाद में। बट अलॉटमेंट एंड कॉल्स में ड्यू की एंट्री पहले होगी और रिसिप्ट की बाद में। तो रिसिप्ट में चिल्ड्रन बैंक डेबिट और ड्यू में स्टेज डेबिट। क्लियर? रिसिप्ट में आप स्टेज को क्रेडिट करेंगे और ड्यू में आप सो कॉल्ड कैपिटल को या ट्रांसफर में कैपिटल को क्रेडिट करते हैं। समझ में आ गया पूरा एंट्रीज का लॉजिक? पक्का? चलिए तो आज बस होमवर्क यही है, एंट्रीज को चार पांच बार देख लीजिएगा ताकि आपके दिमाग में बैठ जाए। और बाकी तो ढेर सारा होमवर्क करा के बैठा ही दूँगा मैं, जिसके दिमाग में नहीं बैठेगा। ठीक, चलिए दैट्स ऑल फॉर टुडे चिल्ड्रन।